नमश्कार मेरे प्यारे भाईयोंस देखिए आज हम सारनपूर में कुल्तार सिंग्य फार्म हूश है própria हम आप के लिए एक वीडियो शूट करने जो आप लोगों के लिए एक वह टास्क क्ये यहां पेना नई कलॉनी बनी है इस कलोनी में अभी हम देखें तो काफी सारे घर बन रहे हैं यह 4-5 घर है ठीक है इदर एक पूरा प्लॉटिंग सेक्शन है इदर भी यह कैमरा घुमाता हूम तो इसमें पार्क है देखें यह पूरा एक पार्क का इरिया है अभी खायर बरसाथ में में निकरा गया है लेकिन धीरे धीरे जैसे कलोनी डेवलप होगी तो मेंटेन किया जाएगा जूम करके दिखाता हूँ आपको एक ये रोड है ठीक है इस रोड के जस्ट उन घरों के अपोजिट में एक पार्क है फिर एक पार्क उससे आ गया है तो हर लेन में एक पार्क है ठीक है और सिविलाइजड कलोनिया सिविलाइजड का मतलब है कि सीवर सिस्टम है इसके अंदर ठीक है बिजली है सड़क है पार्क है अप्रूड कलोनी है सारंदपूर डेवलपमेंट अथरोर्टी के दुवारा और जो रिहाईश है वो बहुत अच्छी फैमिलीज की है मतलब यह मान क्लोज टू नेचर है चारों तरफ हर्याली हर्याली है कलोनी में काफी लंबी चौडी कलोनी है इसमें अलग अलग तरह से तीन लेन है और मॉर्निग वाक कोई पॉलूशन नहीं कोई नॉइस पॉलूशन नहीं है एकदम शान्त है जो बुज़र्ग अपना रेटाइर्में है वैसे तो देखे जब आप भाव करने आएंगे तभी पता चलता है ठीक है तो अप्रॉक्स वही है 20-25 जार उपे गज क्योंकि साहरनपूर में उत्तर प्रतेश में गजों के इसाब से जमीन है ठीक है बाकी तो कोई बैठ के बाई बात करेगा तो ही सेटिल्मेंट होता ह कुलतार सिंग का फां माउस पर है और एकधम से जैसे ना बोलते हैं ना की शुत्री है साफ सुथरी है क्यूंकि साफ सुथरी अच्छा इसमें एक एंट्रेंस है ये मैं दिखा does आपको ये उस साइड से महाश से मैं रहें याण सा ओती है डारेक्ट बाहर से उस पह security guard CCTV camera वगरा सब कुछ installed हैं तो मेरे जो भी भाई कोई plan कर रहे हैं सोच रहे हैं इस तरह की colony लेने का प्लॉट लेने का तो इसमें भी याज option चूज कर सकते हैं लेकिन जो nearby के हूँ वही सोचने का plan करें क्योंकि दूर का आदमी आएगा बाहर से तो थोड़ा सा कहीं न कहीं मन में हो रहता है वीडियो कैसी लगी भाईयो comment section में जरूर बताईएगा और जो है please आप जो है थोड़ा subscribe जरूर कीजिए so that कि मैं आप लोगों के लिए motivate रहूं हमेशा रोज कुछ ना कुछ नया एक क्या हो रहा है वह आप लोगों के लिए ले के हूँ तो please share subscribe like और comment जरूर कीजिएगा thank you